Hello friends, Lattu Arya fashion designer में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए ट्राउज़र बॉटम का बहुत ही ब्यूटीफुल सा डिज़ाइन लेकर के आई हूँ, जिसे आप देखिए प्लाजो के बॉटम पर बना सकते हो या आप इसको बाजू पर भी बना सकते हो। तो मैंने ट्राउज़र पर मैं बना रही हूँ ये। उसके लिए देखिए तीन इंच मैंने फोल्ड के लिए रखा हुआ है जो मोहरी है। अब मोहरी जितना तीन इंच से ऊपर हम टू इंच पे एक मार्क करेंगे, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा है। दूसरी साइड से भी हमने टू इंच पे एक मार्क करना है और इसको स्ट्रेट लाइन में ज्वाइन कर लेना है। इस तरह से हम इसको स्ट्रेट लाइन दे देंगे। अब यहाँ से ऊपर फिर से हम टू इंच पे एक और मार्क करेंगे, दूसरी तरफ भी टू इंच पे मार्क करेंगे और इसको भी हम स्ट्रेट लाइन में ज्वाइन कर लेंगे। इस तरह से देखिए। अब हम जो ऊपर वाला दो इंच हमने बनाया है उसको हम कट कर लेंगे। ये देखिए हमारी जो, फिर से मैं आपको बता देती हूँ, प्लाजो का बॉटम है उसका ये मोहरी हम काट रहे हैं और नीचे वाली साइड से आपने हाफ इंच थोड़ा सा बढ़ा के कटनी है, जैसा आपको वीडियो में दिख रहा होगा। अब हमने ये साइड रख देना है क्योंकि हमने बाद में जोड़ना है इसको, तो आपने इसको संभाल के रखना है। ये हम रख देंगे साइड पर। और अब हम एक पट्टी काटेंगे, उसकी जो लंबाई है वो आपने उतनी रखनी है जितना आपका ट्राउज़र का बॉटम है। और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने रखी है चार इंच, चार इंच ही आपको भी रखनी है। साथ में इसमें हम फ्यूज़ पेपर चिपका लेंगे क्योंकि फ्यूज़ पेपर से जब हम इसके ऊपर डिज़ाइनिंग करेंगे तो आपको अच्छा रहेगा, इसलिए आपने फ्यूज़ पेपर इसके ऊपर चिपका लेना है। अब साथ में देखिए हम काटेंगे, ये स्क्वायर पीस काटेंगे टू कलर में। एक मैंने फोर इंच लिया है जो डिफरेंट कलर का होगा, और जो सेम कलर का होगा वो आपने तीन इंच स्क्वायर पीस काटने हैं। तीन तीन इंच के, एक तीन तीन इंच का और एक चार चार इंच का। अब इसको हम फोल्ड करेंगे, देखिए सेंटर से यूं, फिर एक और फोल्ड करेंगे इसको। अब दूसरे कलर का लेंगे, उसको भी फोल्ड करेंगे, फिर सेंटर से फिर से फोल्ड करेंगे और इसको इस तरह से रख देंगे। इसका जो खुला मुंह है वो आपने एक साइड को रखना है, दोनों का आपका खुला मुंह एक साइड को आना चाहिए, इस बात का आपने ध्यान रखना है। ये देखिए इस तरह से इसको अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे और इसमें बीच में हमने स्पेस देना है बिल्कुल बराबर, थोड़ा सा हमने इसको बढ़ा के रखना है। जो मेरा ब्लू कलर का ट्रायंगल है उसको मैं थोड़ा सा बढ़ा के रख रही हूँ। अब इस तरह से देखिए सारे ट्रायंगल हम इसी तरह से बना लेंगे डबल कलर में, जैसा मैं आपको वीडियो में दिखा रही हूँ उसी तरह से हम सारे ट्रायंगल ये बना लेंगे। लगभग चौदह पीस हमें यहाँ पर बनाने पड़ेंगे इस तरह से।
तो इसी तरह से आपको बनाते जाना है और उसके ऊपर आपको सिलाई से स्टिच करते जाना है। फिर उससे हमारे खुलते नहीं हैं, इसलिए हम सिलाई लगाते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पर ये बना लिए हैं। अब देखिए कुछ इस तरह से दिख रहे हैं ये। तो इनको हम अब हम कट कर लेंगे साइड से, थोड़ा सा मार्जिन रखते हुए जो हमने सिलाई लगाई है, बाकी एक्स्ट्रा हम कट कर लेंगे। हाफ इंच ही मार्जिन रखेंगे, बाकी को हम कट कर लेंगे एक साइड से। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर ये कट कर लिए। अब हमने इनको लगाना है अपनी जो हमने पट्टी काट के रखी थी उसके ऊपर हम इनको लगाएंगे। तो किस तरह से लगाएंगे वो मैं आपको दिखाती हूँ। अब देखिए इस तरह से हम इनको रखेंगे एक साइड से, इनका मुंह जो है वो हमने नीचे की तरफ को करना है और इस तरह से हम सारे ये अटैच करेंगे। बराबर बराबर स्पेस आपने रखना है सब में। इस तरह से हम अटैच करेंगे इनको। और देखिए ये जो ट्राइंगल हम बना रहे हैं इनका जो मैंने आपको बताया जैसे हम काटेंगे पीस पहले स्क्वायर, वो आपके बिल्कुल इक्वल होने चाहिए, क्योंकि बाद में जब मैं आगे आपको बताऊंगी जब हम इसमें इस पर डिज़ाइनिंग करेंगे दूसरी तरफ से भी लगाएंगे तो उससे फिर स्पेस बराबर आता है, वरना फिर अगर छोटे बड़े होंगे तो फिर आपका स्पेस भी इक्वल नहीं आएगा, उससे हमारा डिज़ाइन फिर ख़राब होगा, वो दिखेगा नहीं अच्छा। तो इस तरह से हम इनको पूरा लगाएंगे आगे तक एडजस्ट करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। स्पेस का आपने ध्यान रखना है, वो आपका बिल्कुल इक्वल होना चाहिए। और जब आप लगा रहे हो तो आपने ध्यान रखना है कि आपका कहीं से भी ट्रायंगल मुड़े ना, इसलिए आपको बहुत ही आराम से इसके ऊपर काम करना है और स्पेस का आपको ध्यान रखना है इसमें ज़्यादातर। अगर आप सिलाई से रिलेटेड कुछ और भी सीखना चाहते हो तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूँगी। और आपको मेरे ये वीडियो कैसे लग रहे हैं प्लीज़ कमेंट कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और पसंद आई हो तो प्लीज़ दूसरों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। अब देखिए एक तरफ से तो हमने लगा लिए, अब दूसरी तरफ से हम किस तरह से लगाएंगे। अब देखिए जो बीच में हमारा स्पेस हमने छोड़ा था उस पर हम अब हमारी ये नोक आनी चाहिए, जैसा मैं आपको दिखा रही हूँ। और स्पेस हमने बीच में बराबर रखना है, जितना हमने ये दोनों ट्रायंगल के बीच में रखा है उतना ही आपको स्पेस रखना है, तभी ये डिज़ाइन हमारा फिर अच्छा दिखेगा। अभी आपको इस वीडियो में भी इतना अच्छा नहीं दिख रहा होगा क्योंकि मैंने कैमरा दूसरी साइड से लगाया है तो वो अच्छे से कैप्चर नहीं कर पा रहा।
बट अभी बनने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी अच्छे से, तो बहुत ही प्रिटी बनता है डिज़ाइन भी। अब इस तरह से हम इसको अटैच करेंगे। ये देखिए इस तरह से हमारा स्पेस बिल्कुल इक्वल होना चाहिए, मैं फिर से बता रही हूँ। अब हम इसको भी सिलाई लगाएंगे और इसको भी ज्वाइन कर लेंगे। बिल्कुल जिग जैग वाली लाइन आपकी बननी चाहिए। इस तरह से आपने इसको अटैच करना है। तो अब देखिए मैंने यहाँ पर ये अटैच कर लिए, ये पट्टी के ऊपर हमने अटैच कर लिए, इसलिए हमने ये चार इंच देखिए ज़्यादा रखी थी पट्टी काट के। अब देखिए यहाँ से मैं आपको दिखा रही हूँ, ये देखिए कितना प्रीटी लग रहा है ये। तो बनने के बाद जब ट्राउज़र के ऊपर बनेगा तो और भी प्यारा खिलेगा ये डिज़ाइन। अब हम जो एक्स्ट्रा कपड़ा है नीचे की तरफ बढ़ा हुआ हमारा पट्टी का, उसको हम कट कर लेंगे। और फ्यूज फ्यूजिंग जो पेपर है वो मैंने चिपका दिया था पहले, वो मैं बताना आपको भूल गई थी, वो आपने चिपका लेना है। अब देखिए अब हमने लेना है बॉटम जो हमने काट के रखा था, और ये पट्टी हमने देखिए नापनी है तो ये बिल्कुल बराबर आएगी हमारी, क्योंकि जब हम इसको ज्वाइन करेंगे तो ये हमारी एडजस्ट हो जाएगी। ये पट्टी जो बीच में हमने टू इंच काटी थी उसको हमने साइड रख देना है। अब सबसे पहले हम अपने जो बॉटम है उसका ट्राउज़र का उसको लेना है, जो पहले ट्राउज़र का बॉटम है उसको लेना है, उसको ऊपर से आपने मोड़ना है अंदर की तरफ। आप चाहे तो उसको प्रेस से भी मोड़ सकते हो रॉन्ग साइड की तरफ को, और राइट साइड से हम ये सिलाई देंगे। आधा इंच मैंने मोड़ा है इसको, और देखिए इसके ऊपर हमने इस तरह से सिलाई लगानी है। सारा जो मार्जिन है वो आपने अंदर दबा लेना है, Triangle आपके दिखने चाहिए सिर्फ। तो इस तरह से हम पूरी सिलाई ये लगा लेंगे आगे तक। सिलाई आपकी बिल्कुल टॉप पे लगनी चाहिए और ज़रा भी मार्जिन आपका बाहर नहीं दिखना चाहिए। अब जो दूसरा नीचे वाला हिस्सा है उसको भी हम इस पर ज्वाइन कर लेंगे। अगेन फिर से देखिए अंदर की तरफ को यूं फोल्ड करेंगे और मार्जिन सारा दबा देंगे। जितना हमारा ऊपर की तरफ Triangle दिख रहा है वैसे उतना ही हमारा नीचे की तरफ भी दिखना चाहिए। अब इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। इसके ऊपर भी सेम ऐसे ही टॉप स्टिच हम देंगे।
तो देखिए मेरी सिलाई भी यहाँ पर लग चुकी है। तो हमारा देखिए ट्राउज़र बॉटम बनकर रेडी हो गया है। अब जब हम इसको फोल्ड करेंगे नीचे से जो हमने फोल्ड करने के लिए रखा है वो हमारा अंदर की तरफ फोल्ड हो जाएगा, देखिए इस तरह से, और कुछ इस तरह से हमारा ये डिज़ाइन फिर दिखेगा। तो आई होप आपको मेरा ये डिज़ाइन देखिए पसंद आया होगा। ऊपर से मैं आपको दिखा रही हूँ, ये अंदर वाली लाइट है, मैं सनलाइट में भी आपको दिखाऊंगी इसको। देखिए कितना प्रीटी बना है ये और बहुत ही प्यारा लग रहा था डिज़ाइन। ये देखिए। सो, कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और ट्यूटोरियल के साथ। तब तक के लिए।